नमस्कार कुईकेंडिया चैनल में आपका स्वागत है आज के इस वीडियो में हम आपको बताने बाले हैं कि Instagram से WhatsApp को Remove कैसे करते आने की Unlink कैसे करते हैं तो इस वीडियो को देखते रहें तो चलिए सुरू करते हैं तो Instagram से WhatsApp को हटाने के लिए Delete करने के लिए उसको Unlink करने के लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको अपने फोन में Instagram को Open करना है Open करने के बाद आपको नीचे में Profile Icon का Option दिखेगा तो आपको यहाँ पे किलिक करना है किलिक करने के बाद अगर आप अपने Instagram पे WhatsApp को लिंक किये होंगे तो यहाँ पर आपको WhatsApp दिख जाएगा आप यहाँ से इसको Unlink करने के लिए डिलीट करने के लिए आपको यहाँ पर एक Edit Profile का Option दिखेगा तो आपको यहाँ पे किलिक करना है उसके बाद आपको उपर की और स्क्रॉल करना है इसको रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको एक Contact Option मिलेगा आप आपको यहाँ पर किलिक करना है किलिक करने के बाद यहाँ पर जो भी आपका WhatsApp का Mobile Number दिख रहा है Simple आपको यहाँ पर किलिक करना है किलिक करने के बाद यहाँ से Instagram से WhatsApp को रिमूब करने के लिए डिलीट करने के लिए आपको रिमूब हो वार्षेप पर क्लिक करना है और यहां से आपको एस पर क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद यहां से जो आपका वार्षेप है यहां से अनलिंक हो जागा डिलीट हो जागा तो इस तरह से आप इंस्टाग्राम से वार्ट्सेप को अनलिंक कर सकते आने की डिलीट कर सकते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें धन्यवाद